जब हम पैरों को मोड़ते हैं और अंगुलियों को भसा लेते हैं तो शक्ति का दाइरा पढ़ जाता है खिरता पढ़ जाती है आखें दिमाग के द्वार हैं इसी लिए आखें बंद होनी चाहिए मंत्रों चारण कोई भी धनिया अंदर की या बाहर की मन की क्रियाएं हैं इसी लिए इन्हें बंद करना होगा जब शरीर धिला छोड़ दिया जाता है चेतना दूसरे कक्ष में पहुँचाती है मन और बुद्धि मन विचारों का समूग है बहुत से विचार हमारे मन में उभरते रहते हैं जब विचार आते हैं तो प्रश्टु ही उठखडे होते हैं जाले और अंजाले मन और बुद्धि को भावातीत करने के लिए हमें अपनी सांस पर ध्यान देना चाहिए अपने आप पर ध्यान देना हमारी प्रक्रती है जान बूच कर सांस न लिजिए जान बूच कर सांस लीजिए न छोड़िए सांस लेना या छोड़ना अनायास होना चाहिए प्रक्रतिक सांस पर ध्यान देजिए ये इसकी व्याक्या है यही तरीका है विचारों का पीछा मत कीजिए विचार, सवाल, उनसे चिपक मत चाहिए विचारों को हटा दीजिए सांस पर पुनह ध्यान दीजिए प्रक्रतिक सांसों पर ध्यान दीजिए सांसों में खो जाएए इसके बाद सांसों की गहराई कम होती जाएदी धीरे, धीरे, सांस, हल्की और छोटी होती जाएदी आखिर में सांस बहुत छोटी हो जाएदी और दोनों भावों के बीच में चमक का रूपने लेगी इस दशा में हर किसी में न सांस रहेगी न विचार वो विचारों से परे हो जाएगा ये तशा कहलाती है निर्मन स्थिति या बिना विचारों की तशा ये ख्यान की तशा है ये वो अवस्था है जब हम पर विश्वशक्ति की बौचार होने लगती है हम जितना ज्यादा ध्यान करेंगे उतनी ही ज्यादा विश्वशक्ति हमें प्राप्ध होगी विश्वशक्ति प्राण मैं शरीर की शक्ति में प्रवाह करती है शक्ति से भरा हुआ शरीर प्राण मैं कहलाता है प्राण मैं शरीर में बहत्तर हजार से ज़ादा रंग रहित नाडिया या शक्ति की नलिया होती है जो पूरे शरीर में प्हली हुई है शक्ति नलिया सिर के भाग से शुरू होती है ये भाग ब्रम रंद्र कहलाता है ये नलिया सारे शरीर में पेड की जड़ों और डालियों की तरह पहली हुई है प्राण मैं शरीर हमारे शरीर का विशेश आधार है प्राण मैं शरीर हमारे कारे यहां तक की हमारे अस्तितों का स्थ्रोथ है प्राण मैं शरीर को गहरी नीद में या फिर ध्यान में विश्व शक्ति मिल्टी है हम इस शक्ति का उप्योग अपनी सारी मानसिक और शारीर क्रियाओं में जैसे देखना बोलना सुनना सोचना और शारीर कारियों में करते हैं इनी सारे कर्मों का आधार विश्व शक्ति है विश्व शक्ति का बहाव केबल हमारे विचारों पर आधारत है जब हम सोचने लगते हैं तो विश्व शक्ति का बहाव रुख जाता है मतलब ये है हमारा सोचना विश्व शक्ति का बांध है जब विश्व शक्ति का बहाव कम हो जाता है तो शक्ति नलियों में कम शक्ति पहुँचती है ये कमी हमारे शरीर की शक्ति में रंग रहत सुक्ष्म धव्वे डाल देती है ये धव्वे धीरे धीरे हमारी शरीर में बीमारी पैदा करते हैं मतलब ये है कि हमारे प्राण में शरीर में शक्ति की कमी सारी बिमारियों की चड़ है ध्यान से हमें बहुत बड़ी मात्रा में विश्व शक्ति मिलती है ये हमारी शक्ति नलियों के जरिये सारे शरीर में पहुँशती है जब विश्व शक्ति बहुत बड़ी मात्रा में शक्ति नलियों में बहने लगती है तो रंग रहित सुक्ष्म धव्वे मिट जाते हैं और जब ये धव्वे साफ हो जाते हैं तो हम सारी बीमारियों से मुक्त हो जाते हैं जब भ्रम रंद्र में शक्ति बहने लगती है तो हमें सिर में और सारी शरीर में भारी बन लगने लगता है जब शक्ति हमारे नलियों को साफ करने लगती है तो हमें उस हिस्से में खुजली या दर्द का आभास होता है कभी कभी हमें भौतिक शरीर के कई हिस्सों में दर्द भी महसूस हो सकता है इन दर्दों को दूर करने के लिए हमें दवा लेने की ज़रूरत नहीं है जादार जान करने से ये दर्द तूर हो जाते है ध्यान के द्वारा जादा विश्व संजोने से हम सारी मानसिक और शारीरिक दीमाईयों से छुटकारा पासकते हैं अगर हम पिरमिट के अंदर बैठकर ध्यान करें तो ध्यान की अवस्था साधारन से तिगुनी जल्दी पहुच जाती है अब हम ये मालूम करेंगे कि पिरमिट और पिरमिट की शक्ति क्या है अब हम पिरमिट क्या है